वेल्कम बेक टू मैं चैनल आज की इस वीडियो में मैं एक आई मास्क का रिव्यू आपके साथ शेयर करूंगी और साथ में इसकी डेमों भी दिखाऊंगी तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं यहाँ पर मेरे पास यह बायो गोल्ड को लेजन आई मास्क है यह यह मुझे तो इसका सबसे पहले देख लेते हैं यह यहाँ पर उन्होंने बैखा है यहाँ एपकी इसको हाइडरेटन करता है वैटनिंग करता है, मॉस्चुराइजिंग करता है, एंटी रिंकल करता है, पोर को मिनिमाइज करता है और साथ में उन्होंने कहा है, इसमें प्यور गोल्ड है, बायो इंग्रेडियन्स हैं और एक्टिव ऐलेमेंट्स हैं जो आपके आई एरिया को instantly moisturize करते हैं, rehydrate करते हैं और regenerate करते हैं. ये आपकी आँखों की थकान को दूर करता है, fine lines, wrinkles और crow feet line जो होती है उनको दूर करता है. ये आपकी eye bags को minimize करता है और dark circles को हलका करता है. और आपकी eyes की जो skin है उसको youthful और radiant करता है. और इसके जो ingredients उन्होंने बताये हुए यहाँ पर nano active gold है इसमें, bone collagen है, placental extract है, flavonoids है, aloe extract है, ginco extract है, victoria C है, victoria E है, hyaluronic acid है और साथ में है rose essential oil. और इसकी application करने के बारे में उन्होंने बताया हुआ है, wash your face and eyes with warm water, आपको warm water के साथ अपने face और eyes को wash कर लेना है, इसमें से जो eye mask निकाल कर अपने under eye area पर apply कर लेने हैं और हलका सा प्रेस करना है, 15 से 20 मिनट तक छोड़ देना है, उसके बाद इसको remove करने के बाद clean water के साथ wash कर लेना है, और उन्होंने बताया हुए कि all skin type वाले इसको use कर सकते हैं, और इसका best time इसको use करने के लिए रात को सोने से पहले इसको लगाई यहां फिर आप rest करने जा रहे हैं तब इसको apply कर लीजिए, यहां पर 3 year आपको इसकी self life मिल जाती है, और यहां पर इसका price मुझे कहीं दिख नहीं रहा है, इसका price वैसे 200 रूपिस लगा हुआ था, popal.com से मैंने इसे purchase किया है, लेकिन वहां पर काफी अच्छी offer चल रही थी, तो मुझे यह सिर्फ 89 रूपिस का मिला है, तो आप अगर लेना चाहिए, तो वहां जाकर देख सकते हैं, मैं नीचे description box में इसका link दे दूँगी, popal.com पर आप जाकर चेक कर सकते हैं, इसकी जो quantity है, 25 gram इसकी quantity उन्होंने यहां पर दी हुई है, तो मैं भी इसको पहली बार यह अप्लाई कर रही हूँ, और यहां पर उन्होंने यहां पर तो उन्होंने mention किया हुआ है कि कितने time इसको use करना है, तो वहां पर daily use करने के लिए कहा गया था, लेकिन एक दिन छोड़के या हफ़ते में दो बार इसको use किया जा सकता है, तो यहां पर मैं आपको अपने eyes पर इसको apply करके दिखाती हूँ, तो जैसे ही मैंने इसे निकाल कर अपनी eyes पर लगाया, तो मुझे ठंडा सा feel हुआ, जैसे कोई eyes cubes मैंने रख लिया हूँ, आइस के उपर, और साथ में मुझे थोड़े सी burning भी हूई, जलन सी होने लगी eyes के जो आसपास area है, उस पर तो मैं थोड़ा सा डर भी गई थी कहीं eyes पर redness जा कोई allergy ना हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, जितनी देर तक मैंने apply किया, वो होती रही वैसे ही burning सी, तो जैसे ही मैंने इसे 15-20 minute तक रखा और उसके बाद मैंने इसे remove किया, तो मेरा जो eyes area था, वो बिल्कुल moisturize हो चुका था, और जैसे कि आपकी eyes are tired हो जाती है, पूरा दिन काम करने के कारण तो आप इसको लगाने के बाद रिलेक्स फील करते हैं, इसके लिए अच्छा मास्क है, और यहां तक whitening की बात है, तो whitening आपको पता ही एकदम से नहीं आती है, और लगातार यूज करने से शायद याइस को whitening भी देगा, bright करेगा, और जो wrinkle की बात है, वो भी थोड़ा eyes को यूज करने के बाद ही पता चलेगी, तो जैसे कि इन्होंने hydrate और moisturize का है, वो instantly आपकी eyes को hydrate और moisturize कर देता है, और जो tired eyes होती है, उनको रिलेक्स करता है, यह इसका review था मेरे, जैसे कि मैं में इसको अपल आपको टाइम पर मिल सकें, तो चलिए, ऐसी किसी और नई वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं, तो तब तक के लिए, बाए, टेक कियर